आप में से बहुत से लोग जानते होंगे कि एरपोर्ट्स अथॉर्टी आफ इंडिया ने अपना रिजर्ड डिक्लेर किया है कल बहुत ज्यादा लोगों को जॉइनिंग दिया है मतलब कल की डेट में लेटर मेल किया हुआ है जॉइनिंग 23 को दिया है कुछ लोगों को 9 जैन करना मकसद सिर्फ यह है इस्पेशली उन लोगों को बताना जो मुझे तीचर के रूप में जyy जानते हैं कि मैं इसके पहले बैजूस में पढ़ाती था लगोऌ इस लिए है अचील Sumerate 10 के लिए अच्छा कहाता अच्छ सा आसाउच हैं चल रहा था तो आपने अचानक से क्यों एटीसी जोइन कर लिया तो देखें सबसे बड़ा रीजन तो मैं बताता हूं आपका कि लास्ट येर मैंने एटीसी का बैच पढ़ाया था जिसमें 30 प्लस आउट ओफ 264 स्टुडेंट सेलेक्ट हुए तो मैं यूजरी मैं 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 अपने मैं और फिजिक्स भी पढ़ाता था तो जो मेरी यूट्यूब चैनल था जहां मैं पढ़ा रहा था तो उन्होंने मुझसे कहा पढ़ाने के लिए तो मैं उस समय उनके पास मैं प्रणाट की टीचर अलड़ी अवैलबल थे तो मैं फिजिक्स भी पढ़ाता था तो मैंने क्या किया कि मैंने फिजिक्स भी उनके यहां पर मैंने फिजिक्स बढ़ा रहे अब एडिसी का फिजिक्स पढ़ाने के बाद जब इस्ट्रेंट्स लोग सेलेक्ट हो गये तुमस इस्ट्रेस अलाइंस मिलता है लेकिन जो कुछ है काम तक ही है घर पे आने के बाद आपसे कोई पूछने वाला नहीं है और यह बाद टीचिंग तो मेरे जीन में है तो तो हम कहीं से भी कर सकते हैं आपका मदद करना चाहेंगे तो हम कहीं से भी कर सकते हैं आपका नहीं कि आप जिस भी आप जिस भी फीड में किसी का कुछ भी आप आपके एक शब्ग से किसी का भला हो जाए तो मैं कहूंगा करिए इसे कोई चार्ज नहीं लगते आपके तो मेरा बताने का सिंपल रिजन नहीं था कि हाँ मैं अब मैं बाइजूज में मैं रिजाइन करूंगा बाइजूज में रिजाइन करने के बाद अभी 23rd जैन्वरी को हम लखनो में ओजी टी एजवाइन करेंगे अभी तक बहुत से लोगों का रिक्वेस्ट बिदा कि सर आपने लास्टी इतना अच्छा पढ़ाया था फिज इसकी मलब मैंने कंटेंट डेवलोप्मेंट में ज्वाइन किया बाइजूस को मैंने टीचिंग इसलिए भी नहीं ज्वाइन किया कि चलो कुछ दिंग के लिए खोड़ा सा रिलैक्स लेते हैं और फिर प्रिपेर था तो हो गया मतलब आई थिंकि मैंने 30 आउट अट अट फ्रिजिक्स में 29 आउट ओफ 30 किया और कौंट्स और रिजनिंग में 28 किया तीस में और बाकी जीएस तो जानते ही हो अगर टेक्निकल अच्छा है तो जीएस अच्छा नहीं होता इंग्लिस के अपन ऐसे कोई तो बिद्यारती रहे नहीं है कि हम इंग्लिस में कोई 20 में 18 म 12 1 में अपर तो मेरा उम्मीद रहेगा कि मैं आप से आने वाले टाइम में यहां इस वीडियो का मकसद यह है कि देखिए आप हो सकता है कि आप पैसे कमा रहे हों मैं अपर नार्मल गौर्वर्मेंट जॉब को देखोगे तो उनके कंपेरिजन में आपको एटीसी की सेलरी अच्छी है पांच दस हजार इधर उतर होने से आपको कोई फरक नहीं पड़ता है आपका में चीज होता है कि एटीसी तो फैंसी जॉब आप कहीं पर जब रहते हो ना तो आप लोगो मेरे उमीद रहेगी कि मेरे पास एक परसंट भी है तो मैं आपको ट्रांसफर कर सको आपका मैं चाहता हूँ मैं पहला बने जबताया इस पेसले उनको फोकस करके लिए जो मेरे स्टुडेंट थे और चाहा रहे थे कि सर आप कहा हो और क्या नहीं कर रहे हो मैं इसलिए बता मैं आपका help करने की कोशिश करूंगा बट हां most important आपको अगर लगता है कि sir preparation कैसा कुछ मैं क्या पता हूं आपको जो doubt लगता है अगर आप पूछोगे अगर मुझे लगता है कि मैं आपका help कर सकता हूं तो I'll be the happiest person to help you मैंने बाइजूस को मैं छोड़ रहा हूं अच्छा अच्छा खासा चल रहा था ITG का मैं पढ़ा रहा था everything was settled but ultimately कहते है ना कि हर कुछ कभी-कभी पैसे कभी-कभी माबाप की खुशी ना पैसे बहारी पढ़ जाती है और यह हिंदुस्तान है हिंदुस्तान में सरकारी नौक लिए संदर पिजाई को भी बोलेंगे कि संदर पिजाई की माबाप से किसी ने बोला कि आरे बेटा आपका आजनी उपर पोस्ट पे है तो आप कैसा आपको फील हो रहा है बेटा हमारे बहुत अच्छा था थोड़ा सावर मेहनत कर देता तो सरकारी नौकरी लग जाती तो यह है मैं सरकारी नौकरी ऐसा नहीं है प्राइवेट का बुराई कर रहा हूं मैं खुद कार्पूरेट से आ रहा हूं तो उसका आप उसको एक साइड रखिए आपका अगर ड्रीम है एटीसी तो एटीसी तो वेरी गुट जाब और इस वेरी हॉट जोब इस बहुत जल्दी जल् आउट है आप पूछते रहिए तो मैं कोशिश करूंगा आपका हेल्प करते हैं मिलते हैं नेक्स वीडियो में बाई बाई